सलेम स्पार्टन और आईड्रीम त्रिपुरा दोनों टीमों ने अब तक बराबर पाँच match खेले हैं। सलेम स्पार्टन्स ने तीन match जीते हैं जबकि त्रिपुरा ने दो match जीते हैं। इस प्रतियोगिता में दोनों टीमें अभी भी प्लेऑफ में पहुंच सकती हैं। प्लेऑफ में पहुंचने के लिए दोनों टीमों को यह match जीतना जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, CBTF ARNAV YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। Tamil Nadu Premier League का 22nd बीस match इड्रीम तिरुप्पुर तमिजान्स और सालेम स्पार्टन्स के बीच दिनांक the first of July 2023 आठ दोपहर के सवा तीन को Indian cement company ground Tirunelveli पर खेला जाने वाला है। अब हम भारत के number one Telegram match tip पर द्वारा बताए गए आज के जैकपॉट cricket match की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। TNPL 2023 का पहला match तिरुनेलवेली के इंडियन सीमेंट कंपनी ग्राउंड में खेला जाएगा। इससे पहले इस मैदान पर TNPL के तिरपन match खेले जा चुके हैं। इस मैदान पर पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 24 match जीते हैं जबकि पीछा करने वाली टीम ने 29 match जीते हैं। इस मैदान पर खेले गए मैचों में उच्चतम स्कोर 177 रन है, वहीं न्यूनतम स्कोर अड़सठ रन रहा है। इड्रीम त्रिपुरा अपने आखिरी match में डिंडीगुल से आठ विकेट से हार गई। तुषार रहेजा ने आईड्रीम त्रिपुरा के लिए पांच मैचों में 122 रन बनाए हैं। एस राधाकृष्णन ने 125 रन बनाए, विजय शंकर ने 104 रन बनाए और केवल तीन विकेट लिए। साई किशोर ने पांच विकेट और छियानवे रनों का योगदान दिया। आज के match में इन खिलाड़ियों से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद की जा सकती है। इड्रीम तिरुप्पुर तमिजान्स की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है। S Radhakrishnan, Tushar Raheja, V K Ravisrinivasan Sai Kishore, Vijay Shankar, Balachander Anirudh, Rajendran Vivek, N S Chaturved, C S Ajith Ram, Aliraj Karuppusamy, P Bhuvaneswaran, G Periyasamy. दोनों टीमों के खिलाड़ियों के पिछले रिकॉर्ड और आज के फॉर्म के हिसाब से इड्रीम तिरुप्पुर तमिजान्स के इस match को जीतने के सत्तर फीसदी चांस हैं। हमारी सौ प्रतिशत match भविष्यवाणी के अनुसार इस match में toss prediction toss Idream Tiruppur Tamizhans toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, कमेंट करें। Watch full video, please like and comments also. Today match prediction reports is Idream Tiruppur Tamizhans यह match जीत सकती है। वीडियो को लाइक अवश्य करें। कौशिक गांधी ने 133 रन, मो अदनान खान ने नवासी रन, सनी संधू ने आठ विकेट और चौंसठ रन बनाए हैं। ये सलेम स्पार्टन टीम के मुख्य खिलाड़ी हैं, लेकिन अब इन्होंने अपनी प्रतिभा के अनुसार बहुत खराब प्रदर्शन किया है।
सलेम के लिए अभिषेक तंवर सात विकेट के साथ सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं। आमतौर पर हर match में उनके द्वारा विकेट लिए जाते हैं। सलेम स्पार्टन्स की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है। अमित सात्विक, वीके, आकाश सुमरा, कौशिक गांधी, मान बाफना, एस अभिषेक, मोहम्मद अदनान खान, सनी संधू, अभिषेक तंवर, सी राजेंद्रन कार्तिकेयन, सचिन रथी, एम गणेश मूर्ति। दोनों टीमों के खिलाड़ियों के पिछले रिकॉर्ड और आज के फॉर्म के हिसाब से सलेम स्पार्टन्स के इस match को जीतने के तीस फीसदी चांस हैं। वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आने वाले सभी cricket match prediction के सभी वीडियो के बारे में आपको तुरंत पता चल जाए, उसके लिए आप अभी हमारे CBTF ARNAV YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें। आप अधिक जानकारी के लिए मुझे मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कर दें। इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ।